Hello friends, welcome back to Uma's Creative Corner. मैं हूं उमा। इस बार मैं फिर से आ गई हूं आप लोगों के लिए एक यूज़फुल वीडियो लेकर। मैंने अपने घर के लिए Armorx brand का customise window mosquito net Amazon से ऑर्डर किया है। इसका कंप्लीट प्रोसेस मैंने previous video में बताया है, आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, Armorx का विंडो नेट आ चुका है। इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरीके की है। आप देख सकते हैं यहाँ पे MB venture लिखा हुआ है और इसे महाराष्ट्र से शिप किया गया है। तो चलिए हम फटाफट से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इन्होंने पैकेज कंटेंट क्या क्या दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उनका लोगो बना है, विंडो का साइज और कलर मेंशन किया गया है और साथ ही में उनके वेबसाइट का नाम लिखा हुआ है। तो चलिए हम देख लेते हैं हमें क्या क्या चीज़ें रिसीव हुई हैं। तो इस पैकेट को भी हम ओपन कर लेंगे। इसमें विंडो नेट और फास्टनर हुक टेप आया है और साथ ही हमें कुछ और भी चीज़ें भेजी गई हैं। तो ये है उनका कार्ड। तो ये जो नंबर है ये उनका हेल्पलाइन नंबर है। अगर आपको प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या कोई सवाल है या फिर आपको रिटर्न करना है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। फिर इन्होंने thank you letter दिया है। फिर आया है इंस्ट्रक्शन एंड मैनुअल पेज और स्टेप्स दिया हुआ है इसे कैसे इंस्टॉल करना है और भी बहुत सारी चीजें हैं, इसे हम आगे वीडियो में देखेंगे। तो चलिए अब हम मैश को देख लेते हैं। इसका मटेरियल फाइबर ग्लास का है। ये मैश काफी अच्छा है, यूवी प्रोटेक्शन है इसमें, लाइट वेट है, इजी टू वॉश भी है और साथ ही ये रिंकल फ्री भी है। इस मैश को विंडो में लगाने से बहुत सारे प्रोटेक्शन मिलेंगे, जैसे कि mosquito के साथ कीड़े वगैरह भी अंदर नहीं आएंगे। आप देख सकते हैं नेट का जो होल है वो काफी बारीक है। मैश लगा के आप विंडो को खोल सकते हैं, जिससे आपको फ्रेश हवा भी घर के अंदर आएगी। तो यहाँ पे लूप टेप का साइज 2 सेंटीमीटर है और इसे काफी अच्छे से स्टिच भी किया गया है। चलिए अब हम देख लेते हैं हुक टेप को। आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का दिखता है। इसका बेकिंग पेपर निकालेंगे तो आप देख सकते हैं सुपर ग्लू इसमें लगा हुआ है। इसे हम बार बार नहीं निकालेंगे, डायरेक्ट विंडो में ही स्टिक करते जाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको हुक टेप को लूप टेप में चिपका के भी दिखाती हूँ। देखिए ये कुछ इस तरीके का होगा। तो चलिए हम इसे नाप के भी देख लेते हैं कि हमें करेक्ट साइज आया है या नहीं। तो मैश की चौड़ाई 91 सेंटीमीटर है और लंबाई 122 सेंटीमीटर है, बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अब हम देख लेते हैं हुक टेप को हमें कट कैसे करना है। इसे कट करने का बहुत ही ईजी तरीका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। यहाँ मैंने मैश को बिछा लिया है और लिया है हुक टेप। हुक टेप को हमें लूप टेप में इस तरीके से लगाना होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा कि इन दोनों के बीच बिल्कुल भी गैप नहीं होनी चाहिए, जिससे एकदम परफेक्ट हुक टेप कट हो पाएगा। तो ये हमें चिपकाते हुए एक एज तक ले आना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एज तक आ चुका है और ये परफेक्टली स्टिक भी हो गया है। अब यहाँ पे हम एक्स्ट्रा पीस को कट कर लेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ऐसे ही हम सारे साइड्स में हुक टेप लगाकर कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं टेप उन्होंने हमें ज़्यादा ही भेजा है। अगर विंडो में चिपकाने के बाद टेप आपको कहीं से छोटा लगे तो आप एक्स्ट्रा टेप का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम देख लेते हैं Mosquito net को हमें कैसे इंस्टॉल करना होगा। मैश लगाने से पहले हमें ये काम ज़रूर ही करना है। यहाँ पे मैंने गीला कपड़ा लिया है। विंडो के फ्रेम को हमें बहुत ही अच्छे से पोंछ लेना होगा, क्योंकि इसमें डस्ट वगैरह नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा हुक टेप अच्छे से स्टिक नहीं होगा। आप चाहें तो इसे 1 से 2 बार अच्छे से पोंछ लें। पोंछने के बाद इसे हमें कम्प्लीटली ड्राई कर लेना होगा।
तो चलिए हम विंडो में मार्किंग कर लेते हैं। उसके लिए हमें मैश चाहिए होगा और एक चौक या फिर आप पेंसिल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आर्मरेक्स का लोगो बना है, ये हमारा फ्रंट पार्ट है। विंडो के एक साइड में मैश को हमें रखना है और दूसरे साइड पे मैश को इस तरीके से रखते हुए हमें मार्क कर लेना है। ऐसे ही हम सेंटर में भी मार्क कर लेंगे। पूरे विंडो में इसी तरीके से मार्किंग कर लेंगे, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा होगा। मार्किंग हो जाने पे हम मैश को रिमूव कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं विंडो के फ्रेम में परफेक्टली मार्किंग हो चुका है। इस Mosquito net का लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं और वहीं से आप परचेस भी कर सकते हैं। तो चलिए हम हुक टेप को विंडो के फ्रेम में चिपका लेते हैं। तो हमने जो हुक टेप कट करके रखा था उसे हमें लेना है और यहाँ पे देखिए बैकिंग पेपर को इस तरीके से रिमूव करना है। एक साथ हमें बैकिंग पेपर को नहीं निकालना है, इससे क्या होगा ना, इसका जो सुपर ग्लू है ना वो खराब हो जाएगा। तो मैंने क्या किया है ना, जहाँ तक मैंने मार्किंग किया था वहीं तक ही उसका बैकिंग पेपर निकाला है। और देखिए राइट हैंड साइड से मैं उसे पहले स्टिक करूंगी और प्रेस करते हुए इस तरफ आऊंगी, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा होगा। इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि इसे हमें बहुत ही अच्छे से स्टिक करना होगा। मैनुअल में सारा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, आप स्टेप बाय स्टेप उसे फॉलो कर सकते हैं। तो ऐसे ही टेप को मैं वन बाय वन विंडो के फ्रेम में स्टिक करती जाऊंगी। तो आप देख सकते हैं विंडो के चारों साइड्स में मैंने टेप को अच्छी तरीके से लगा दिया है। चलिए अब हम लगाएंगे Mosquito net. इसे विंडो के एक साइड से लगाते हुए आना होगा, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। साथ ही हमें लगाते हुए इसे प्रेस भी करते जाना होगा, जिससे ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा। विंडो के साइड्स में आप मैश को दोनों साइड से पकड़ते हुए फिक्स करिएगा और लास्ट में नीचे का वेलक्रो लगा लीजिएगा। जब आप लगा लेंगे ना तो दोबारा से इसे इस तरीके से प्रेस कर लीजिएगा। अगर कहीं से भी ये लूज होगा तो ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो देखिए हमारा विंडो एकदम रेडी है। तो चलिए विंडो को ओपन करके भी देख लेते हैं। तो वेलक्रो तो बहुत ही ईजीली निकल जा रहा है और विंडो भी आराम से ओपन हो जा रहा है। तो ठंडी ठंडी हवा हम इंजॉय भी कर सकते हैं। चलिए विंडो को हम क्लोज करते हैं और वेलक्रो को भी अच्छे से फिक्स कर देते हैं। और दिन का व्यू भी आप देख सकते हैं, बहुत ही क्लियर व्यू यहाँ पे दिखाई देता है। आपको लगेगा ही नहीं कि आपने मैश लगाया है। मुझे तो ये window mosquito net बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है ये। फास्टर हुक टेप की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छे से ये विंडो के फ्रेम में स्टिक भी हो गया। तो आपके घर का विंडो कोई भी मटेरियल का है तो ये बहुत ही अच्छे से स्टिक हो जाएगा। मैं आर्मरेक्स की टीम को thank you बोलना चाहती हूँ, मेरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाला उन्होंने। व्हाट्सएप में उन्होंने सारे डिटेल्स बताए मुझे, बहुत सारी इमेजेस भेजे मुझे, बहुत ही अच्छा हेल्प मिला उनकी तरफ से मुझे। अगर आपका भी विंडो अलग अलग साइज़ का होगा तो आप अपने विंडो का नेट कस्टमाइज़ करा सकते हैं आर्मरेक्स के थ्रू। अमेजोन का लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और इनका व्हाट्सएप नंबर भी ज़रूर दे दूंगी, जिससे आप भी विंडो का नेट कस्टमाइज करा सकते हैं। तो था ना आपके लिए भी यूजफुल वीडियो। और हाँ, प्रोडक्ट अच्छा है तो आर्मरेक्स और एमबी वेंचर को रेटिंग देना तो बनता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.